लेकिन क्या कभी आप लोगों ने साई बाबा की हिलती हुई मूर्ती को देखा है? अगर नहीं देखा, तो ज़रा इस वीडियो पर नज़र डालिए, जो एक मंदिर की है, जहां पर रात के वाक्त CCTV कैमरे में बहुती अजीब सी घटना रिकॉर्ड हुई. दोस्तों इस वीडियो में जैसा कि हम साफ साफ देख सकते हैं कि कैसे मूर्ती हिलकर अपने उपर लगे माला को हटा रही है. पहले इस मूर्ती से एक तरफ की माला हटी और फिर थोड़ी देर बाद दूसरी तरफ की माला इस मूर्ती से हट गई. और हम इस वीडियो में साफ साफ देख सकते हैं कि ये माला अपने आप नहीं हटी अब दोस्तों ज़रा इस वीडियो पर नजर डालिये जो एक चर्च की है जहाँ पर जीसिस की मूर्ती लगी हुई थी तो वहीं एक व्यक्ती चर्च में वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा था और जब पूरे चर्च की रिकॉर्डिंग कर रहा था तो उसने जीसिस की मूर्ती को भी रिकॉर्ड करने की सूची उस वक्त तो उसने वीडियो रिकॉर्ड कर ली लेकिन उसके बाद में जब उस वीडियो को देखा तो वो भी दंग रह गया क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जीसस की आँखे खुली थी दोस्तों हाला कि कुछ लोग इस वीडियो पर विश्वास करते हैं और कुछ नहीं करते लेकिन ये वीडियो उस वेबसाइट से है जहाँ पर पैरा नॉर्मल एक्टिविटीज की सच्ची घटनाओं का जिक्र होता है और अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप खुद ही देख लीजिए कि कैसे इस मूर्ती की आँख खुली है दोस्व अब जीसस की इस मूर्ती पर नज़र डालिये जो किसी को भी हैरान करने के लिए काफी है क्योंकि ना ये मूर्ती हिल रही है ना ही उसकी आँखे खुली है बलकि इस मूर्ती की आँखों से खून के आँसू गिर रहे थे जो आप इस वीडियो में साफ साफ देख सकते हैं और जिस जगह की ये वीडियो है वहां के फादर का भी कहना आए कि जीसस की मूर्ती से अचानक से ही खून के आँसू निकलने लगे जिससे देखकर वहां मौजूद सभी लोग अख्शर्य चकीत रहे गए और उन्हें खुद अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिर ये कैसे हो सकता है दोस्तों अब हम आपको जिस जगह की फूटू दिखाने वाज़े हैं